हे एवरीवन, आप सबको मेरे किचन में स्वागत है। vrat में जैसे हम खाना खाते हैं ना, तो वैसे ही एक थाली का रेसिपी मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। समक राइस का जीरा राइस, उसके साथ एक ड्राई आलू की सब्जी, एक करी का रेसिपी बनाएंगे और kheer का रेसिपी भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। ये राइस के साथ करी बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। चलिए हम लोग रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आज जो मैंने kheer बनाई वो स्वीट पोटैटो का है। तो सबसे पहले एक स्वीट पोटैटो को ऐसे छोटे पीस में काट करके उसका स्किन आउट कर लेंगे। स्वीट पोटैटो बहुत ही जल्दी काला पड़ जाता है, इसीलिए स्वीट पोटैटो को काट करने के बाद तुरंत आप उसको पानी में भिगो के रखिए। अभी आप देख रहे हो मैं यहाँ पे एक ग्रेटर लेके आई और ग्रेटर का जो बड़ा वाला होल्स है उसमें सारे स्वीट पोटैटो को हम कद्दूकस कर लेंगे। स्वीट पोटैटो का kheer ना बहुत टेस्टी लगता है। और ये देखिए पूरा स्वीट पोटैटो को मैं ऐसे कद्दूकस करके पानी में भिगो के रखा और गैस के ऊपर एक पैन बैठा दिया और पैन के अंदर पहले थोड़ा सा पानी ऐड करके मिल्क ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैं आज पैकेट मिल्क से kheer नहीं बना रही हूँ, जो नॉर्मली काउ मिल्क होता है उससे kheer बना रही हूँ। कुछ धागे केसर के दूध के अंदर हम ऐड करके दूध को बॉयल कर लेंगे, तो धीरे धीरे केसर का कलर दूध में मिक्स्ड हो जाएगा। इस दूध को ना हमें 50% तक रिड्यूस करनी है। तो सेकेंड वाले गैस में इस सॉसपेन को मैं बैठाऊंगी और इस गैस में एक पैन बैठा के उसके अंदर घी ऐड करेंगे। तो पैन के अंदर 2 टीस्पून देसी घी ऐड करने के बाद कुछ किशमिश को हमें फ्राई करनी है। तो आज जो kheer बनाएंगे ना तो उसके अंदर मैं किशमिश ऐड करूंगी, आप चाहो तो कोई दूसरा ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। मुझे पर्सनली इस kheer के अंदर ना ये किशमिश अच्छा लगता है। पूरा किशमिश फ्राई होने के बाद इस बोल के अंदर वापस उठा के रखूँगी और इस पैन के अंदर थोड़ा सा घी और ऐड करेंगे। और जो स्वीट पोटैटो को मैंने कद्दूकस कर लिया था ना, इसका पूरा पानी निचोड़ के मैं इस पैन के अंदर ऐड करूँगी। एक्चुअली इसे हमें घी में रोस्ट करनी है। स्वीट पोटैटो हमें रोस्ट करते हुए 50 to 70% तक कुक कर लेनी है। और थोड़ा सा स्वीट पोटैटो मैं आपको उठा के दिखा रही हूँ। यहाँ पे स्वीट पोटैटो हाफ डन हो गया। तो इसी स्टेज में मैं स्वीट पोटैटो को साइड में रखूँगी और दूध को वापस इस गैस के अंदर लेके आऊँगी। और ये देखिए थोड़ा सा मलाई आप देख पा रहे हो, ये फ्रेश दूध का ही मलाई है। तो इस मिल्क के अंदर पूरा मलाई मैं ऐड करूँगी और उसी के साथ टेस्ट का अकॉर्डिंग शुगर भी ऐड करूँगी। यहाँ पे मैंने 5 टेबलस्पून शुगर ऐड कर दिया। सारे चीज़ों को हम मिला लेंगे और आलू जो मैंने फ्राई करके रखी थी वो आलू भी डाल देंगे। 30% या 40% तक कुक होनी बाकी है इस आलू को, तो दूध के अंदर बाकी बॉयल हो जाएगा। स्वीट पोटैटो को ऑलवेज आप अच्छे से रोस्ट करने के बाद ही दूध के अंदर ऐड कीजिए, नहीं तो स्वीट पोटैटो दूध के अंदर गल के ये दूध का एक अजीब सा kheer बन के रेडी होगा।
2-3 छोटे इलायची को क्रैश करके मैं इस दूध के अंदर ऐड करूंगी और जो किशमिश फ्राई करके रखी थी वो भी ऐड कर देंगे। सारी चीज़ हम मिला लेंगे और देखिए झटपट kheer बन के रेडी हो गया। तो अभी हम लोग एक ड्राई आलू की सब्ज़ी बनाते हैं। तो ये आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए गैस के ऊपर एक पैन बैठा के 2 टीस्पून घी ऐड कर देंगे। घी जैसे ही थोड़ा गर्म हो जाएगा 1/4 टीस्पून जीरा और 2 स्लिटेड ग्रीन चिली ऐड कर देंगे। मैं इस घी के अंदर 10 to 12 curry leaves add करूँगी। आप vrat में अगर करी लीव्स खाते हो तो ज़रूर ऐड कर दीजिए। हाफ टी स्पून घिसा हुआ अदरक भी ऐड कर दिया। सारे चीज़ों को हम मीडियम टू लो फ्लेम में 30 सेकेंड के लिए भून लेंगे। 2 मीडियम साइज़ का कच्चा आलू मैं बॉईल कर लिया और बॉईल करने के बाद उसे स्किन आउट करा और ऐसे छोटा पीस में काट करके पूरा आलू मैं पैन के अंदर ऐड करूँगी और उसी के साथ टेस्ट का अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड करेंगे। ये सेंधा नमक है। 1 टीस्पून कुटा हुआ काली मिर्च का पाउडर भी ऐड करेंगे। आप इस आलू के अंदर काली मिर्च का पाउडर ज़रूर ऐड कीजिए। तो सारे चीज़ों को अभी हम मिलाएंगे मीडियम टू लो फ्लेम में। 5 मिनट्स के अंदर ये आलू बन के रेडी हो गया। ये ड्राई आलू की सब्ज़ी खाने में बहुत टेस्टी लगता है। ऊपर से थोड़ा कोरिएंडर लीफ स्प्रिंकल करके ये आलू देखिए कितना यम्मी लग रहा है ना। तो आलू तो रेडी हो गया। आलू को अभी हम साइड में रखेंगे। नेक्स्ट मैं करी बनाऊंगी। तो करी मैं आलू से बना रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए 2 कच्चे आलू ले लिया जिसको मैंने स्किन आउट करके अच्छा से क्लीन कर लिया। तो दोनों कच्चे आलू को ही मैं लाछे में काट करूँगी और पूरा काट होने के बाद मैं इसको और एक बार वॉश करूँगी। ये कारी और उसके साथ सामक राइस का जीरा राइस खा के मेरे घर वाले तो बोल रहे हैं ऐसे खाना आप डेली क्यों नहीं बनाते, ओनली फास्टिंग में ही क्यों बनाते हो। पूरा आलू काट करने के बाद इस आलू को मैं और एक बार अच्छा से क्लीन कर लिया और इस आलू का बाइंडिंग के लिए मैं यहाँ पे आज राजगिरा का आटा यूज़ करूँगी। तो 4 टीस्पून राजगिरा का आटा ऐड करेंगे और उसी के साथ टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट भी ऐड करूँगी। मैं यहाँ पे vrat ka khaana बना रही हूँ तो पूरे रेसिपी में मैं सेंधा नमक ही यूज़ किया। आलू के साथ राजगिरा का आटा मिलाएंगे और इसे मिलाते हुए थोड़ा सा पानी का यहाँ पे मैंने यूज़ किया। ज़्यादा पानी आप ऐड मत कीजिए, थोड़ा सा ही पानी ऐड करके इसका एक स्मूथ बैटर टाइप बना लीजिए। ये रेडी हो गया। अभी हम लोग नेक्स्ट प्रोसेस की ओर चलते हैं। यहाँ पे 150 ग्राम मेरे घर का फ्रेश दही है, तो इस दही को मैंने अच्छा से फेंट लिया। तो इसी दही के अंदर 2 टीस्पून राजगिरा का आटा डालूंगी और उसी के साथ सेंधा नमक ऐड करके सारे चीज़ों को हम अच्छा से मिलाएंगे। तो दोनों चीज़ों को हम अच्छा से मिलाएंगे और इसे मिलाने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए ये अभी काफ़ी थिक है और बहुत ही अच्छा से ये मिल गया। तो इसी स्टेज में मैं थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे पतला कर लूँगी। इस दही का हम करी बना रहे हैं ना, तो ये कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। इस दही को हम साइड में रख देंगे और गैस के ऊपर वापस से एक पैन बैठाएंगे और पैन के अंदर 2 टीस्पून देसी घी ऐड करके आधा टीस्पून साबुत जीरा भी ऐड कर देंगे।
2 स्लिटेड ग्रीन चिली, कुछ करी लीव्स और 1 टीस्पून घिसा हुआ अदरक भी ऐड करेंगे। इन सारी चीज़ों को हमें 30 सेकेंड तक भूननी है। इस करी में करी लीव्स का स्मेल ना बहुत अच्छा लगता है। ज़्यादा हम सामान तो ऐड नहीं कर पाएंगे क्योंकि vrat की खाना है, तो इसी स्टेज में दही का जो घोल बना के रखी थी वो भी ऐड कर देंगे। दही को और एक बार हम मिला लेंगे। कई बार क्या होता है ना, जो आटा हमने डाला वो नीचे बैठ जाता है, तो एक बार आप मिला के फिर पैन के अंदर ऐड कीजिए। उसी के साथ थोड़ा सा पानी और ऐड कर देते हैं और पूरे दही का ये जो मिक्सचर है इसको हम धीरे धीरे चलाते रहेंगे। दही को अगर आप मिक्स करते हुए बॉईल नहीं करेंगे तो दही कई बार फट जाता है, तो ऐसे मिक्स करते हुए दही का हम उबाल आने देंगे। जब दही में अच्छा से उबाल आना स्टार्ट हो जाएगा फिर आप उसको छोड़ सकते हो। इस पैन के अंदर आधा टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च और टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड कर देंगे। सारी चीज़ों को हम मिला लेंगे और इस दही को 10 to 12 minutes के लिए एकदम स्लो फ्लेम में हमें बॉईल करना है। दही का पैन को मैं साइड वाले गैस में शिफ्ट कर दिया और इस गैस के ऊपर एक छोटू सा पैन बैठा के उसके अंदर पीनट ऑयल ऐड कर दिया। ये ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा, राजगिरा का आटा और आलू का जो बैटर बनाया था उसमें से थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेके ऐसे छोटा छोटा पकौड़ा टाइप हम बना लेते हैं। एक बैच पकौड़ा बनने में 2 to 3 minutes का ही टाइम लगता है। देखिए एक बैच पकौड़ा जैसे ही रेडी हो जाएगा, सेकेंड बैच भी मैं सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए बना लूँगी। सेकेंड बैच पकौड़ा रेडी होने पे मैं वापस इस गैस के ऊपर वो पैन बैठा दिया। तो कारी कितना क्रीमी लग रहा है ना। तो इसी स्टेज में हम पकौड़ा भी ऐड करेंगे। कुछ पकौड़ा यहाँ पे ऐड करने के बाद हमें 1 to 2 minutes के लिए इसको बॉईल करनी है। vrat में जो चीज़ आप नहीं खाते हो उसको स्किप कर दीजिए। कारी के ऊपर थोड़ा सा कोरिएंडर लीफ स्प्रिंकल कर देंगे। कारी का टेस्ट खट्टा होता है तभी खाने में ज़्यादा अच्छा लगता है। तो गैस का फ्लेम बंद करने के बाद 1 टीस्पून लेमन जूस भी हम ऐड करके सारे चीज़ों को मिला लेंगे और कारी एकदम रेडी है। नेक्स्ट मैं सामक राइस का जीरा राइस बनाऊंगी, वो भी एकदम खिला खिला। तो उसे बनाने के लिए 1/3 कप सामक राइस ले लिया। मैं उठा के आपको दिखा रही हूँ। देखिए ऐसे छोटे छोटे दानेदार होता है। ये सामक राइस कोई भी ग्रॉसरी शॉप पे आपको इजीली मिल जाएगी। तो ये पूरे सामक राइस मैं बोल के अंदर ऐड कर दूंगी और इसी के साथ पानी भी ऐड करूंगी। पानी के अंदर सामक राइस को जब आप रैप करेंगे तो उसको एकदम हल्के हाथों से रैप कीजिए। ये पूरे सामक राइस को उठा के मैं रनिंग वाटर में अच्छा से क्लीन कर लूँगी। देखिए सामक राइस यहाँ पे अच्छा से क्लीन हो गया। तो थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको 5 to 10 minutes के लिए भिगो के रखेंगे। और दूसरा साइड गैस के ऊपर मैं वापस से पैन बैठा दिया और इस पैन के अंदर मैं 2 टीस्पून घी भी ऐड करूँगी। घी जैसे ही गर्म हो जाएगा, इस घी के अंदर 1 टीस्पून जीरा ऐड करेंगे। जीरा जैसे ही चटकने लगेगा कुछ खड़े गरम मसाले ऐड करूँगी।
यहाँ पे मैंने 4 लौंग, 2 छोटी इलायची, 8 to 10 काली मिर्च ऐड कर दिया। इन सारे चीज़ों को हमें 30 सेकेंड तक भूनना है। जैसे इन सारे चीज़ों से एक स्वीट सी खुशबू आना स्टार्ट हो जाएगा, उसी स्टेज में मैं सामक राइस ऐड करूँगी। अच्छा, सामक राइस को आप जब ऐड करेंगे तो उसका पूरा पानी निचोड़ के ही पैन के अंदर ऐड कीजिए। 1 मिनट के लिए सामक राइस को घी के साथ हम भून लेंगे। सामक राइस में पानी कितना लगेगा ये ऑलवेज कन्फ्यूज़न लगा रहता है, तो जितना आप सामक राइस यूज़ करेंगे उसका डबल आप पानी डाल दीजिए, तभी ये सामक राइस खिला खिला बनेगा। अकॉर्डिंग टू टेस्ट सॉल्ट भी ऐड कर दिया और इस पैन को मैं 2 मिनट के लिए कवर करके छोड़ दूंगी। उससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता सामक राइस बनने में। और ये देखिए, आफ्टर 2 मिनट्स बाद मैं लीड उठा के आपको चेक करा रही हूँ, एकदम खिला खिला सामक राइस बन के ये रेडी है। तो सामक राइस को थोड़ा सा घी में भुनेंगे, उसके बाद उसका डबल हम वाटर ऐड करेंगे। ये सारे चीज़ अगर आप ध्यान में रखेंगे तो एकदम खिला खिला सामक राइस बन के रेडी होगा। और ये देखिए, 2 मिनट के अंदर सामक राइस जैसे ही बन गया, गैस का फ्लेम बंद कर दिया और इसी सामक राइस के अंदर 1 टीस्पून लेमन जूस और थोड़ा सा कोरिएंडर लीव्स ऐड कर दिया। सारे चीज़ यहाँ पे रेडी है। अब गर्मा गर्म सारे चीज़ हम सर्व करेंगे। गर्म खाना खाने में ज़्यादा टेस्टी लगता है। एक थाली ले लिया, थाली के ऊपर सारे चीज़ हम सर्व कर देंगे। यहाँ पे जीरा राइस इतना ज़्यादा गर्म था ना, मैं अपने हाथों से छू नहीं पा रही थी, तो बोल को मैं ऐसे टिश्यू में पकड़ लिया था। सामक राइस के बाद ड्राई आलू की सब्जी सर्व करेंगे, उसके बाद हम करी सर्व करेंगे। kheer को भी थाली में सर्व कर देंगे। और जो पकौड़ा फ्राई करके रखी थी ना, सारे पकौड़ा मैं करी में ऐड नहीं किया था, थोड़ा सा पकौड़ा मैं थाली में भी सर्व करूँगी। फ्रेंड्स, आपको अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी कर दीजिए। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए। जब भी मैं न्यू वीडियो डालूंगी तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। आपको ये कारी चावल का रेसिपी कैसा लगा ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइए। साथ में ये ड्राई आलू और kheer कैसे लगी वो भी मुझे बता दीजिए। इस navratri में खाना क्या बनाएंगे तो उसका आइडिया मैं आपके साथ शेयर कर दिया। फास्टिंग में इतने सारे खाना अगर आप बनाना नहीं चाहते तो इसमें से 2-1 बना लीजिए। आप लोग खुश रहिए, आनंद में रहिए। मैं मिलूंगी अपने कोई नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।